आप कुठाराघात करना चाहते हैं। आप मुट्ठी भर लोगों के लिए सत्ता चला रहे हैं। सबसे ज्यादा दलित समाज, पिछड़े वर्ग और अंतिम पंक्ति का आदमी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में बर्बाद कर दिया आपने। साढ़े ग्यारह लाख करोड़ रुपए की जीडीपी का नुकसान हुआ क्योंकि आपने नोटबंदी और गलत जीएसटी लगाई। मैं पूछना चाहता हूं, मजदूर किस वर्ग से आता है? ये सिर्फ सांप्रदायिक उन्माद इसलिए फैलाना चाहते हैं कि इनके पाप पर पर्दा।
Hullad Debate में आपका स्वागत है। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने भारत को हिंदू राष्ट्र बताया और हिंदुओं को एकजुट होने की और संगठित होने की नसीहत दी। उन्होंने कहा, हिंदू समाज को अपनी सुरक्षा के लिए भाषा, जाति, प्रांत के भेद और विवाद मिटाकर संगठित होना होगा। मोहन भागवत के साथ प्रधानमंत्री मोदी ने भी हिंदुओं को नसीहत दी। उन्होंने कहा कि अगर हम बटेंगे तो बांटने वाले महफिल सजाएंगे। आपको याद होगा कि यूपी के सीएम भी कह चुके हैं कि बटोगे तो कटोगे। इन्हीं सारे मुद्दों पर congress प्रवक्ता के साथ bjp प्रवक्ता की हुई भयंकर भिड़ंत। अंत तक देखिए यह शानदार डिबेट।
आइए देखते हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी और ये तो ओवैसी साहब की पार्टी हर दिन कहती है मुसलमानों एकजुट हो जाओ, किसी पार्टी ने आपकी सुध नहीं ली, इतने सालों तक आपको वोट बैंक की तरह इस्तेमाल किया। हिंदुओं के एकजुट होने की बात क्यों सांप्रदायिक हो जाती है? ये ये अगर हिंदुओं को एकजुट होने के लिए देश में कहा जाए तो इसमें गलत क्या है?
अंजना जी, भारतीय जनता पार्टी का राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मुख्य उद्देश्य क्या है? मैं एक छोटा सा आपको उदाहरण देता हूं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मुखपत्र ऑर्गेनाइजर ने लिखा कर्नाटक चुनाव के बाद, Modi charisma and Hindutva not enough to win polls. वो कहते हैं कि मोदी जी का और मुखड़े और दुखड़े से चुनाव नहीं जीत सकते और सिर्फ हिंदुत्व से चुनाव नहीं जीत सकते। इसका आशय साफ था कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लिए हिंदुत्व सिर्फ एक चुनावी मुद्दा है और सत्ता की सीढ़ी चढ़ने के लिए हिंदुओं के पीठ पर पैर रखकर भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सत्ता तक पहुंचना चाहता है। आज पीड़ा क्या है भारतीय जनता पार्टी को? पीड़ा यह है कि rahul gandhi जी ने दलित अस्मिता का प्रश्न न सिर्फ खड़ा किया बल्कि एक उम्मीद भी दलित अस्मिता की दलितों, दलित समाज के मन में जागृत कर दी। भारतीय जनता पार्टी ये षड्यंत्र सिर्फ इसलिए कर रही है कि वो चाहती है कि कास्ट सेंसस नहीं कराएं, क्योंकि भारत एकमात्र देश है समूचे विश्व में जिसमें, जिसने अपने सेंसस नहीं कराए कोविड के बाद, और सिर्फ इसलिए नहीं कराए, चुनाव के पहले भी इसलिए नहीं कराए कि अगर कराते तो rahul gandhi जी ने जातिगत जनगणना का प्रश्न खड़ा किया था, वो कराना पड़ता। मैं पूछना चाहता हूं भारतीय जनता पार्टी से, क्या पंद्रह करोड़ हिंदू परिवार नहीं थे मोहन भागवत साहब जो फसलों के दाम मांगने के लिए दिल्ली के दरवाजे पर आए थे, लखीमपुर के मैदान में आए थे, जिन्हें जीप से रोंद कर मार डाला गया? तब आपने ये प्रश्न खड़ा नहीं किया। तब यह प्रश्न खड़ा नहीं किया जब चौरासी प्रतिशत हिंदुओं की आमदनी कम हो गई, बारह करोड़ हिंदुओं के रोजगार के अवसर छीन लिए गए, एक धन्ना सेठ सोलह सौ करोड़ रुपए रोज कमाता रहा और किसानों की आमदनी सत्तावीस रुपए हो गई, तब यह आपने प्रश्न समाज में खड़ा नहीं किया। जब अग्निवीर के नाम पर हिंदू समाज के लोगों का दमन किया गया, तब उनको सिर्फ चार साल में रिटायर कर देने का, का कार्यक्रम बनाया, जिस पर सेना ने खुद कहा कि हम चौंक गए थे जब ये योजना लेकर आए। तब आपने ये हिंदू अस्मिता का सवाल खड़ा नहीं किया। हिंदू अस्मिता का सवाल खड़ा करते हैं जब आप चुनाव में 240 सीट पर आ जाते हैं, जब प्रांत दर प्रांत अब चुनाव हारने की संभावना सामने आती तो आपको हिंदुओं के एकजुट होने का सवाल दिखता है। प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जी और मोहन भागवत साहब, मुझे बताइए, आप पाकिस्तान हमारे यहां आतंकी हमले कराता है, जयशंकर प्रसाद साहब पाकिस्तान जाते हैं, कुछ दिन पहले बांग्लादेश को लेकर आप कह रहे थे कि हिंदुओं का कत्लेआम हुआ, मतलब गृह मंत्री साहब का बेटा बांग्लादेश को क्रिकेट खिलाए, क्रिकेट का मैच का लुत्फ उठाते हैं आप, और यहां हिंदू अस्मिता का प्रश्न खड़ा करते हैं। देश के प्रधानमंत्री और एकमात्र प्रधानमंत्री हैं जो पाकिस्तान दिवस पर पाकिस्तान को बधाई देते हैं, जो बंटवारे का जिस दिन तेईस मार्च 1940 को बंटवारे का प्रस्ताव पास किया गया था उस दिन को पाकिस्तान दिवस मनाते हैं, और यहां पर आप वैमनस्य फैलाते हैं इस नाम से। हिंदू अस्मिता से आपका लेना देना नहीं है, सिर्फ सत्ता से आस्था है, इसलिए ये आप राजनीतिक वक्तव्य है। मैं मानता ही नहीं हिंदुओं के एक होने की बात। अगर हिंदू अस्मिता जागृत नहीं हुई होती तो अयोध्या से ये नहीं हारते, चित्रकूट से ये नहीं हारते, रामेश्वरम से नहीं हारते, सालासर बालाजी से नहीं हारते, खाटू श्याम से नहीं हारते। तो हिंदू समाज भी ये जागृत अवस्था में समझ गया है कि हम अगर एक साथ रहेंगे तो हिंदुस्तान की प्रगति होगी, अगर बांटा जाएगा तो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की सत्ता पोषित होगी, और वो सत्ता कुछ मुट्ठी भर लोगों के हित साधने के लिए है। ये हिंदू समाज भली भांति अब समझ गया है, तो अब झांसे में आने वाला नहीं है।
ठीक है, थोड़ा सा इंतजार है, सुधांशु सुधांशु जी जुड़ेंगे हमारे साथ।
और आपके हिंदू राष्ट्र के संदर्भ में 1940 में लिखते हैं बाबा साहब अंबेडकर, वो लिखते हैं कि हिंदू राज्य अगर हकीकत बन गया तो ये एक आपदा होगी।
सुधांशु जी से मैं प्रश्न करूंगी, एक सेकंड, एक सेकंड अभय जी बस फोन का वेट कर रहे हैं, सुधांशु जी आ गए। सुनिए ना अभय जी, अभय जी ठीक ठीक है
हिंदुत्व, स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के लिए खतरा है, ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था। तो ये अंबेडकर साहब के खिलाफ, दलित अस्मिता के खिलाफ बढ़ाया जाने वाला एक बड़ा कदम है। ये देश के समाज के अंतिम पंक्ति में खड़े हुए लोगों को ये बात स्पष्ट रूप से अब समझ आ गई।
सुधांशु जी दो लाइन में अपनी बात पूरी कीजिए सिर्फ संक्षेप में, जो आप ये कह रहे थे कि हिंदुओं के आरक्षण पर सेंध लगा रही है congress पार्टी, दो लाइन में, ताकि अब अभय जी सुनकर उसका जवाब दे पाए, सिर्फ दो लाइन सर।
वो दो लाइन में ताकि अभय जी को दोबारा समझ में आ जाए, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि जहां उनको पक्का वाला वोट बैंक दिख जाता, मुस्लिम वोट बैंक, वहां एससी एसटी को छोड़ देते हैं। Jamia Millia Islamia, Aligarh Muslim University, SC ST OBC का आरक्षण साफ, कश्मीर हो गई Muslim majority state, SC ST OBC का आरक्षण साफ, पश्चिम बंगाल ने इक्यानबे जातियों को ओबीसी में डाला, उसमें पचासी मुस्लिम एस ओबीसी का आरक्षण साफ, और डॉक्टर अंबेडकर ने 10 मई 1950 को एज लॉ मिनिस्टर जो अधिसूचना जारी की थी उसमें साफ लिखा एससी आरक्षण में कि केवल हिंदू एससी को मिलेगा।
जी
फिर भी सच्चर कमेटी रिकमेंडेशन में यह किया गया कि साहब मुस्लिमों को एससी में डाला जाए, सच्चर कमेटी रिकमेंडेशन में लिखा है, और उसी का आधार बनाया गया था कि मुस्लिमों की स्थिति एससी से खराब है। जबकि एक तरफ कहते हैं वक्फ बोर्ड की सारी संपत्ति नौ लाख साठ हजार एकड़ दान दी है, यानी जिस कम्युनिटी की हैसियत हो कि नौ लाख साठ हजार एकड़ दान दे, उसकी स्थिति एससी से खराब।
ठीक है, ठीक है, ठीक
और एक लाइन और कह दूं साहब, एक मामले में अंजना जी मैं मुस्लिम समाज की तारीफ करूंगा।
तारीफ किस लिए करूंगा कि देखिए उनकी सोच देखिए, वो कहते हैं मुझे टॉयलेट मिला, मुझे आयुष्मान भारत में हेल्थ सिक्योरिटी मिली, हेल विद it, मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता, मुझे अपने कौम का भविष्य देखना है। वो समष्टिगत सोच रख के चल रहे थे। हिंदुओं में बहुत से लोग थे, उन्होंने कहा हमें कुछ हजार रुपए मिल रहा है, कौम का भविष्य छोड़ो, खटाखट के चक्कर में नाती पोते कटाकट कटेंगे, कटने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता है।
ठीक है
वो व्यक्तिगत सोच के चल रहे थे और इसलिए लोकतंत्र में संख्या बल नहीं जीतता है, एकजुटता का बल जीतता है।
अभय जी जवाब दीजिए। और दरअसल उनका आशय यह है कि मुस्लिम आरक्षण करके आप एससी का आप सेंध लगा रहे हैं हिंदुओं के आरक्षण में।
अंजना जी, आज देश ने देख लिया समूचे, मेरे विद्वान प्रवक्ता साथी हैं, कि कैसे हिंदुओं के प्रति घृणा और वैमनस्य का भाव रखते हैं अगर हिंदू समाज इनकी, इनको हरा देता है, इनकी 240 सीट लेकर आता है। मैं पूछना चाहता हूं, नरेंद्र मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब तो कहते थे, मैंने वीडियो भी जारी किया था कि चौहत्तर मुस्लिमों की जातियां ऐसी थी जिनको ओबीसी का आरक्षण में देता था, तब गर्व की बात होती थी सुधांशु त्रिवेदी जी। जब लेटरल एंट्री से आप आरक्षण पर वार कर रहे थे और rahul gandhi जी ने निर्भीकता से सवाल खड़ा किया और यू टर्न लेना पड़ा, तब आरक्षण खत्म करने का सवाल नहीं था। चार लाख अस्सी हजार पद, पद है हमारे पीएसयूज में। क्या कहा सरकार ने कि उनका आरक्षण समाप्त, सब निजी हाथों में सौंप रहे हैं या आरक्षण पर वार। आप कहते थे 400 सीटें दो तो संविधान बदल देंगे। यह अस्मिता जाग गई, दलित अस्मिता। बहुत राग अलाप रहे हैं। आपके लिए कौन है हिंदू समाज? देखिए, अब हिंदू समाज के लोगों देखिए क्या कर रहे हैं। सैफुल्ला फारूक जैसे दुर्दांत आतंकवादी को कश्मीर में टिकट दिया इन लोगों ने। तारिक अहमद मीर जो पाकिस्तान से हथियार सप्लाई करता था, विधानसभा का चुनाव लड़ाया इन्होंने। तालिब हुसैन, अमित शाह साहब गृह मंत्री का मंच साझा करता है, पाकिस्तान पोषित आतंकवादी। ये 25 नाम की लिस्ट है मेरे पास। मुस्लिम समाज के लोगों को टिकट दिया कि नहीं दिया आपने, बताइए। फिर क्यों घृणा का भाव रखते हैं? असली में मुद्दा क्या है जानते हैं? असली में ये बात इसलिए कर रहे हैं कि दलित समाज के साथ कुठाराघात करने की तैयारी है। ये पूरे देश के समाज के अंतिम पंक्ति के लोगों को ध्यान देना चाहिए। क्या कहा जिस दिन बिहार का जातिगत सर्वे आया, जनगणना नहीं थी वो सर्वे था, तब भी प्रधानमंत्री जी ने भाषण दिया कि ये पाप मत करो। प्रधानमंत्री जी पाप नहीं है, ये सबसे बड़े पुण्य का काम है। आपने महाराष्ट्र बनाम यूनियन ऑफ india, क्या सर्वोच्च अदालत ने एफिडेविट दिया कि नहीं कोई राज्य सेंसस नहीं करा सकता? जब बिहार और महाराष्ट्र ने यह मांग खड़ी की तो आपने कहा नहीं, आर्टिकल 246, 7 शेड्यूल, एंट्री 69, ये सिर्फ केंद्र का हक है, हम नहीं कराना चाहते। बिहार के जातिगत सर्वे तक में आपने खिलाफ एफिडेविट दिया। congress पार्टी ने 2011 में जातिगत जनगणना कराई, कहां है उसके डेटा? चार साल लगे उस जातिगत जनगणना में। आपने खुद ने उस सुप्रीम कोर्ट के एफिडेविट में कहा कि जनवरी 2014 तक हजारों Excel sheet registrar general census को सौंप दी गई थी।
अरे अरे
उसमें अरविंद, अरविंद पनागरिया नीति आयोग के उपाध्यक्ष की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई, पांच सदस्य थे, एक सदस्य का अपॉइंटमेंट नहीं किया, एक मीटिंग उसकी नहीं की और डस्टबिन में उस रिपोर्ट को डाल दिया। वही रिपोर्ट जारी करते थे कम से कम नहीं, लेकिन आप कुठाराघात करना चाहते हैं। आप मुट्ठी भर लोगों के लिए सत्ता चला रहे हैं। सबसे ज्यादा दलित समाज, पिछड़े वर्ग और अंतिम पंक्ति का आदमी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में बर्बाद कर दिया आपने। साढ़े ग्यारह लाख करोड़ रुपए की जीडीपी का नुकसान हुआ क्योंकि आपने नोटबंदी और गलत जीएसटी लगाई। मैं पूछना चाहता हूं, मजदूर किस वर्ग से आता है? मजदूर तो समाज के अंतिम पंक्ति का आदमी है।
ठीक है, जवाब दीजिए सुधांशु जी।
दर दर की ठोकरें खाने के लिए कोविड की आपने महामारी में उनको सड़कों पर छोड़ दिया।
हम्म
आखिरी बात, आखिरी बात, फाल्कन 2000 प्लेन, एक सीट का किराया एक करोड़ रुपए।
बोलिए,
सुपर रिच को लॉकडाउन लगाने के पहले 121 फ्लाइट से उन सुपर रिच को हिंदुस्तान में बुलाया। बस यही एक अंतर है जो rahul gandhi समझाना चाहते हैं। ये सिर्फ सांप्रदायिक उन्माद इसलिए फैलाना चाहते हैं कि इनके पाप पर पर्दा डाल सके। हम वो होने नहीं देंगे।
आप सांप्रदायिक उन्माद फैला रहे हो, ठीक है।
जो मुट्ठी भर लोगों को आप 1600-1600 करोड़ रुपए रोज कमाने का ख्वाब देखते हैं।
हिंदू एकजुटता वाली जो रणनीति है वो भी हिंदू मुस्लिम पॉलिटिक्स का एक्सटेंशन है, ये उनका आरोप है।
देखिए मैं क्रमवार जवाब मैं मैं क्रमवार जवाब देता हूं। जहां से मैंने बात समाप्त किया था उसका उत्तर नहीं दिया कि वो कटने की बात कैसे होती। मैं सारे लोगों से कहना चाहता हूं, ऐसी।
दोस्तों आपको बता दें, दरअसल नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi जातिगत जनगणना के मुद्दों पर लंबे समय से केंद्र सरकार और पीएम मोदी पर निशाना साधते रहते हैं। rahul gandhi ने कहा कि जैसे मैं जाति जनगणना कराने की बात करता हूं, bjp आरएसएस को दिक्कत आ जाती है। मेरा मानना है कि एक्सरे कराने में क्या दिक्कत है, सरकार में बैठे लोग नहीं चाहते कि जनता को यह पता चले कि देश कौन चला रहा। नब्बे फीसद लोग से यह सच्चाई छुपाना चाहते हैं। भाजपा आरएसएस कुछ भी कर लो, लेकिन जाति जनगणना के बिल हम दोनों सदनों में पास कराएंगे। जिसके बाद bjp के कई नेताओं की तरफ से हिंदुत्ववादी बयान सामने आने लगता है। आपको क्या लगता है, देश में जाति जनगणना होना चाहिए? इस पर अपनी प्रतिक्रिया हमें जरूर बताएं। वीडियो पर लाइक कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।